नमस्ते, मैं हूं डॉक्टर विशाल पुरोहित और आपका कल्पना एस्थेटिक्स की हेल्थ इन्फॉर्मेशन सीरीज में स्वागत है। आज का हमारा चर्चा का विषय है कि गाइनेकोमास्टिया सर्जरी में खर्चा कितना होता है। मेरे से अक्सर पेशेंट आकर एक सवाल पूछते हैं कि डॉक्टर साहब एक बात बताइए कि गाइनेकोमास्टिया सर्जरी के खर्चे में इतना फ़र्क क्यों है? कहीं बहुत सस्ता है, कहीं बहुत महंगा है। और एक तरफ तो आप कहते हो कि गाइनेकोमास्टिया एक बहुत ही सरल प्रक्रिया है, बहुत इफ़ेक्टिव है, बहुत बढ़िया रिजल्ट देती है और इसमें कोई साइड इफ़ेक्ट भी नहीं है। और दूसरी तरफ इससे कहीं ज़्यादा डिफ़िकल्ट सर्जरीज इससे कहीं ज़्यादा सस्ते में हो जाती हैं। तो मैं इस वीडियो के माध्यम से आपको ये बताना चाहता हूँ कि गाइनेकोमास्टिया सर्जरी की कॉस्टिंग में इतना फ़र्क क्यों है। मैं कोशिश करूँगा थोड़ा छोटे में जवाब देने का, क्योंकि बहुत लंबा टॉपिक है, इस पर बहुत बड़ा डिस्कशन हो सकता है, बहुत सारी बातें हैं, मैं काम काम की बातें बताता हूँ। गाइनेकोमास्टिया सर्जरी की कॉस्ट या गाइनेकोमास्टिया सर्जरी पर होने वाला खर्चा तीन चार बेसिक फैक्टर्स पर डिपेंड करता है। सबसे पहला तो यह है कि आप ये सर्जरी कहाँ करवा रहे हो। गाइनेकोमास्टिया सर्जरी अगर आप किसी कॉर्पोरेट सेक्टर में करा रहे हो तो उसका खर्चा अलग बैठेगा, किसी नर्सिंग होम में करा रहे हो तो उसका खर्चा अलग बैठेगा। अब बड़े कॉर्पोरेट्स में क्यों महंगा होता है ये आपको पहले से मालूम है, लेकिन मैं फिर भी एक छोटी सी बात समझाने की कोशिश करूंगा। ये बड़े अस्पतालों पर भी लागू होगा, ये नर्सिंग होम पर भी लागू होगा। अब समझने वाली बात ये है कि बड़ा अस्पताल हो या छोटा अस्पताल, कॉर्पोरेट सेक्टर हो या नर्सिंग होम हो, सभी अस्पताल सरकारी स्कीम्स और इंश्योरेंस पैकेजेस के दबाव में काम करते हैं। इसके अलावा बाजार में प्रतिस्पर्धा इतनी ज़्यादा है कि कई बार अस्पतालों को न्यूनतम प्रॉफिट में सर्जरी करनी पड़ती है। अब इस सब के बीच में अगर कोई कॉस्मेटिक सर्जरी आ जाए तो सभी अस्पताल अपनी कमाई का संतुलन बनाने में लग जाते हैं और यही कारण है कि कॉस्मेटिक सर्जरी सस्ते में नहीं होती। ये केवल गाइनेकोमास्टिया पर ही नहीं अप्लाई होता, ये सभी तरह की कॉस्मेटिक सर्जरीज पे अप्लाई होता है। दूसरा कारण है आप किस सर्जन से सर्जरी करवा रहे हो। आप गाइनेकोमास्टिया सर्जरी जनरल सर्जन भी करते हैं, प्लास्टिक सर्जन भी करते हैं, सीनियर सर्जन भी करते हैं और जूनियर सर्जन भी करते हैं, और सब अपने एक्सपीरियंस और पद के हिसाब से फीस लेते हैं। मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि कोई सर्जन किसी और सर्जन से बेहतर है, ये आपको फैसला करना है, लेकिन सभी सर्जन्स के हिसाब से अलग अलग फीस रहेगी, इसीलिए थोड़ा प्राइस में भी वेरिएशन होगा। और तीसरी बात, गाइनेकोमास्टिया सर्जरी को जनरल एनेस्थीसिया यानी बेहोश करके भी किया जा सकता है और सुन की सुई लगाकर लोकल एनेस्थीसिया में भी किया जा सकता है। अब जनरल एनेस्थीसिया में कराने का फ़ायदा यह है कि आप बेहोश रहोगे, आपको सर्जरी का पता नहीं पड़ेगा, आँख खुलेगी तो पाओगे कि सर्जरी हो चुकी है, मगर इसके साथ में कॉस्ट बढ़ जाती है। बेहोशी के डॉक्टर का खर्चा, बेहोशी की दवाइयों का खर्चा, अस्पताल में एक दिन रहने का खर्चा, ये बढ़ जाएगा। वहीं पे सुन की सुई लगाकर अगर गाइनेकोमास्टिया की सर्जरी की जाए तो आप उसी दिन घर लौट सकते हो, आपको अस्पताल में नहीं रुकना पड़ेगा, बेहोशी की दवाइयों का खर्चा बच जाएगा। तो इस पर भी निर्भर करता है कि आप गाइनेकोमास्टिया किस विधि से करवाते हो कि खर्चा कितना बैठेगा। गाइनेकोमास्टिया सर्जरी का खर्चा तीस पैंतीस हज़ार से शुरू होकर एक डेढ़ लाख कहीं तक भी हो सकता है। आप किस शहर में रहते हो और किस विधि से करवाते हो, किस डॉक्टर से करवाते हो और किस अस्पताल में करवाते हो, इन सब पर निर्भर करेगा कि गाइनेकोमास्टिया का टोटल खर्चा कितना बैठेगा। वैसे एक बात बताऊं, गाइनेकोमास्टिया की खर्चा की चिंता मत कीजिए। ज़रूरी कितना खर्चा हुआ ये नहीं है, ज़रूरी ये है कि गाइनेकोमास्टिया की सर्जरी कर कौन रहा है। सबसे इम्पॉर्टेंट है आपका सर्जन सिलेक्शन, क्योंकि गाइनेकोमास्टिया की सर्जरी आप एक बार करवाओगे और पूरी ज़िंदगी उसके रिजल्ट को एंजॉय करोगे। तो मैं समझता हूँ अगर थोड़ा बहुत खर्चा हो भी जाए तो कोई फ़र्क नहीं पड़ता, लेकिन सर्जन की चॉइस ये सबसे ज़्यादा ज़रूरी है। अगर आपके मन में इसके अलावा और कोई भी सवाल आए तो आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर पूछना, मुझे आपके सवालों का इंतज़ार रहेगा। इस वीडियो में बस इतना ही, धन्यवाद।